दोस्तों, tata power की बात करें, स्टॉक बहुत तेजी से दौड़ रहा है। आज इसने फिर से एक नई हाई बना दी है। अब आपको ये पता ही होगा कि कोरोना के बाद जब स्टॉक ने दौड़ना शुरू किया तो बहुत ज़बरदस्त रिटर्न दिया था इसने। 28 का स्टॉक 298 तक पहुंचा था। लोगों को इसने मल्टीबैग रिटर्न दिया था, लेकिन उसके बाद में कम से कम डेढ़ साल तक स्टॉक बहुत ज़्यादा सुस्त था, 200 के आसपास बहुत समय तक रहा। लेकिन अब जब दौड़ना शुरू किया है तो तेज़ी से दौड़ रहा है और निवेश को बहुत तेज़ी से आगे बढ़ा रहा है। इसके पीछे वजह की ये स्टॉक काफ़ी समय से पीछे रह गया था, अब ये तेज़ी के साथ आगे बढ़ना शुरू किया है, तो ये समझ सकते हो ये अच्छा मौका है इसमें खरीदारी का। तो यहाँ पे तो तेज़ी बनी, इसके पीछे है बहुत बड़ी गुड न्यूज़। tata power ने एक बड़ी Partnership की है जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो सरकार की तरफ से भी एक बड़ा फैसला लिया गया है, वो बहुत ज़्यादा फायदेमंद हो सकता है tata power को। क्या है वो डिसीजन, उसको समझेंगे और जो बड़ी डील हुई है उसको भी डिस्कस करेंगे, जिससे आपको ये समझ में आएगा कि आखिर बड़े फंड हाउस का रुझान क्या है tata power को लेकर। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले अगर हम बाजार की बात करें तो आज B S E Sensex 69,928 के स्तर पे क्लोजिंग है, जब 102 पॉइंट की तेजी थी, यानी 0.15% अप पर बाजार ने क्लोजिंग दिया और आज इंट्राडे में 70,000 का स्तर छू लिया है, यानी बिल्कुल एक नई हाई, बहुत तेजी से आप बाजार दौड़ रहा है। आज निफ्टी एनर्जी में भी काफ़ी अच्छी तेजी थी, 32,023 के स्तर पे 0.40% की तेजी थी, यानी 126 पॉइंट की तेजी देखने को मिली और उसका असर भी कुछ tata power भी देखने को मिला। वैसे tata power की बात करें, स्टॉक की शुरुआत हुई 325 पर, पॉजिटिव शुरुआत हुई क्योंकि क्लोजिंग थी फ्राइडे की 323 के आसपास। इंट्राडे में 335 का हाई भी बना, यानी काफ़ी शानदार दौड़ा स्टॉक। जो लो है वो 322 का है। अंत में क्लोजिंग 335 पर ही, जहाँ पे 2.89% की तेजी देखने को मिली। इसके वॉल्यूम की बात करें तो पिछले एक महीने में इसका 3 करोड़ का वॉल्यूम था, 85 लाख की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले 7 करोड़ का वॉल्यूम था, 2 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। फ्राइडे को 8 करोड़ का वॉल्यूम होता, 2 करोड़ ही डिलीवरी बेस काम होता। आज वॉल्यूम लगभग आधा था, 4 करोड़ के आसपास वॉल्यूम हुआ। कुछ वॉल्यूम जरूर कम हुआ है, लेकिन काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया स्टॉक ने। अब इसकी परफॉर्मेंस देखें तो 4 दिसंबर को स्टॉक 281 के आसपास था, जहाँ पे 2% की तेजी बनी। लेकिन 5 दिसंबर की बात करें तो स्टॉक की क्लोजिंग लगभग फ्लैट रही 281 के आसपास ही, कोई अपडाउन देखने को नहीं मिला। लेकिन 6 दिसंबर की बात करें स्टॉक पहुंच गया 294 पर 4.5% की शानदार तेजी के साथ। और 7 दिसंबर को स्टॉक पहुंच गया सीधा 325 के आसपास 10.8% की पंप पर तेजी के साथ। और 8 दिसंबर को देखें तो स्टॉक की क्लोजिंग 323 पर रही, जहाँ पे काफ़ी अच्छी तेजी के बनने के बाद प्रॉफिट बुकिंग आई और 0.7% की गिरावट देखने को मिली। और आज स्टॉक ने फिर से शानदार प्रदर्शन किया है।
वैसे पिछले पाँच साल में इसने 320 परसेंट का बम्पर रिटर्न दिया है। टू ईयर की बात करें स्टॉक ने 45 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। वन ईयर के हिसाब से इसने 48 परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है। सिक्स मंथ की बात करें इसने 51 परसेंट की तेजी बताई है। बात करें थ्री मंथ की तो 24 परसेंट का इसने पॉजिटिव रिटर्न दिया है और वन ईयर मंथ के हिसाब से देखें इसने थर्टी परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है। पिछले एक सप्ताह में ही ट्वेंटी वन परसेंट का बम्पर रिटर्न दे दिया स्टॉक ने और वन डे के हिसाब से थ्री परसेंट दे दिया। ओवरऑल इसका रिटर्न बहुत ही बेहतर है, लगातार पॉजिटिव बना हुआ है। अब आप देख ही सकते हो 335 इसका 52 वीक का हाई है, जो आप देख सकते हो कि फ्राइडे को भी बनाया था और वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आई, लेकिन आज भी उस लेवल को इसने छुआ है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि जो बड़ी तेज़ी बनी, अब उस तेज़ी के बाद देखें तो यहाँ पे प्रदर्शन देखें इसका इस समय, तो स्टॉक इस समय five day, twenty day, thirty day, fifty day, hundred day और टू हंड्रेड डे मूविंग एवरेज से ऊपर आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। स्टॉक इस समय ओवरबोर्ड जोन में आपको दिखाई देगा। लेकिन इसके जो बीच में जो बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है, tata power ने यहाँ पे देख सकते हो कि इंडियन ऑयल के साथ में एक बिजनेस टाइप किया है ईवी चार्जिंग पॉइंट लगाने के लिए। तो जो ये जो अपडेट निकल के आ रही है, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड के लिए 500 इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन लगाएगी tata power इंडिया के अलग अलग जगह पे। तो देख सकते हो कि IOCL के जितने रिटेल आउटलेट है वहाँ पे tata power अपने चार्जिंग स्टेशन इस्टेब्लिश करेगी, जिसमें देख सकते हो कि सिटी लाइक मुंबई, दिल्ली, कलकत्ता, बेंगलुरु, अहमदाबाद, पुणे और कोची, जो बड़े बड़ी मेट्रो सिटीज है वहाँ पे जितने भी इनके आउटलेट है IOCL के, वहाँ पे अब ईवी चार्जिंग इस्टेब्लिश किए जाएंगे tata power के माध्यम से। स्पेशली जो एक्सप्रेस वे है, जो हाईवेज़ है, जिसमें आप देखें तो मुंबई पुणे हाईवे, सेलम कोची हाईवे, गुंटूर चेन्नई हाईवे, इस तरह से जो बड़े बड़े हाईवेज़ है उसके ऊपर स्पेशली फोकस किया जा रहा है। तो इस मौके पे अगर आप देखें तो वीरेंद्र गोयल जो head business development EV charging है tata power के, उनका कहना है कि ये जो Partnership किया गया IOCL के माध्यम से ही, इसका जो मकसद है कि एक हाईवे पे एक बड़ा नेटवर्क इस्टेब्लिश करना है ईवी चार्जिंग का, लोगों को एक ईजीली ईवी चार्जिंग सुविधा उपलब्ध कराना, और इसीलिए लगातार tata power ऐसे ही बिजनेस टाइप अलग अलग कंपनियों के साथ में कर रहे और बड़े बड़े जैसे शोरूम्स है, चाहे ऑटो कंपनियाँ हो या फिर रिटेल आउटलेट के अलावा देखें तो दूसरी जो और पेट्रोल पंप की जो कंपनियां हैं, और इसके अलावा भी अगर आप देखें तो जो बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स है, मार्केट्स है, उनके साथ में बिजनेस टाइप की जा रही है, जिससे आने वाले समय कंपनी तेज़ी से अपने कारोबार को आगे बढ़ाएगी। सबसे बड़ी बात है कि tata power E Z charge app के माध्यम से जो भी इसके कस्टमर्स हैं वो पहले ही इसकी लोकेशन को तलाश लेंगे और अपने हिसाब से जो उनके रूट के ऊपर जो नज़दीक में जो इंडियन ऑयल चार्जिंग पॉइंट होगा वहाँ पे जाके अपने व्हीकल को चार्ज कर सकते हैं, जिससे इनको आसानी हो लोगों को भी। एक बड़ी गुड न्यूज़ और निकल के आ रही है, जैसे कि आपको पता होगा tata power फॉसिल फ्यूल्स और नॉन फॉसिल फ्यूल्स दोनों में ही काम करिए, कंपनी सोलर मॉड्यूल के ऊपर भी काम करिए और विंड सेक्टर में भी काम करिए। अब ऐसे में सरकार ने यहाँ पे बहुत बड़ा फैसला लिया है, ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के तहत एक लॉन्ग टर्म एग्जम्पशन देने की तैयारी कर ली गई, यानी लोगों को छूट देने की तैयारी होगी। सोलर पैनल बनाने वाली कंपनियां या दूसरे और भी जो विंड टर्बाइन के प्रोजेक्ट करने वाली कंपनियां हो, उन सबको टैक्स के दायरे से बाहर रखा जाएगा, उनको ड्यूटीज़ में राहत दी जाएगी। ये सरकार ने फैसला किया ताकि ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को जल्द से जल्द पूरा किया जा सके।
तो सरकार चाहती है कि जल्द से जल्द जो उनका गोल है ग्रीन हाइड्रोजन मिशन का वो कंप्लीट हो और सरकार ग्रीन हाइड्रोजन को एक्सपोर्ट कर सके, इसलिए जो इससे संबंधित कंपनियां उनको सरकार राहत देने के मूड में। तो इसमें देख सकते हो कि एक ड्यूटीज और टैक्स में 2035 तक के लिए यहाँ पे छूट देने की यहाँ पे प्रावधान सरकार की तरफ से लाया जा रहा है। आने वाले समय सरकार जो इस सेक्टर से संबंधित कंपनियां उनको हर तरह की टैक्स से राहत देने की तैयारी कर चुकी है। तो ये बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है tata power के लिए और ऐसे में आने वाले समय tata power कमाल कर सकता है। अब चलते हैं कुछ बड़ी डील की तरफ। तो सुबह नौ बजकर अट्ठाईस मिनट पर थ्री हंड्रेड थर्टी की प्राइस से one lakh seventy five thousand शेयरों की शानदार खरीदारी हुई। फिर दस बजकर दो मिनट पर थ्री हंड्रेड ट्वेंटी नाइन की प्राइस से वन लाख सिक्स थाउजेंड शेयरों की प्रॉफिट बुकिंग हुई। उसके बाद ग्यारह बजकर उनचालीस मिनट पर थ्री हंड्रेड थर्टी वन की प्राइस से one lakh thirty five thousand शेयरों की फिर से एक बड़ी खरीदारी हुई। उसके बाद एक बजकर ग्यारह मिनट पर थ्री हंड्रेड थर्टी टू की प्राइस से two lakh fifty four thousand शेयरों की ज़बरदस्त खरीदारी हुई। फिर दो बजकर ग्यारह मिनट पर थ्री हंड्रेड थर्टी थ्री की प्राइस से one lakh forty six thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। और उसके बाद दो बजकर बारह मिनट पर थ्री हंड्रेड थर्टी फाइव की प्राइस से टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। tata power के प्रदर्शन को देखें तो बीएसई सेंसेक्स के मुकाबले पावर इंडेक्स के मुकाबले इसका प्रदर्शन काफ़ी शानदार है। पिछले दस साल में इसने फोर्टीन परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया, जबकि सेंसेक्स में ट्वेल्व परसेंट की तेजी बनी है, पावर इंडेक्स थर्टीन परसेंट दौड़ा है। फाइव ईयर की भी बात करें तो थर्टी थ्री परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया tata power ने, जबकि सेंसेक्स में फोर्टीन परसेंट की तेजी बनी है और बीएसई पावर इंडेक्स ने ट्वेंटी फाइव परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया। विनर आपको tata power दिखाई देगा। थ्री ईयर के हिसाब से सिक्सटी सिक्स परसेंट का बम्पर रिटर्न दिया tata power ने, जबकि बीएसई सेंसेक्स में मात्र फिफ्टीन परसेंट की तेजी बनी है और पावर इंडेक्स फोर्टी परसेंट दौड़ा है। तो यहाँ पर भी सबसे शानदार tata power ने रिटर्न दिया है। वन ईयर की बात करें तो tata power ने फिफ्टी टू परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है, जबकि बीएसई सेंसेक्स में ट्वेल्व परसेंट की तेजी बनी है और बीएसई पावर इंडेक्स की बात करें यहाँ पे ट्वेंटी फाइव परसेंट की तेजी है। तो जो सबसे शानदार रिटर्न है वो tata power का वन ईयर के हिसाब से भी। अगर हम बात करें थ्री मंथ की तो tata power ने ट्वेंटी फोर परसेंट का जबरदस्त रिटर्न दिया है, जबकि सेंसेक्स में फाइव परसेंट की तेजी बनी है, बीएसई पावर इंडेक्स ट्वेंटी वन परसेंट दौड़ा है। तो थ्री मंथ के हिसाब से भी सबसे शानदार रिटर्न tata power का है। बात करें वन मंथ की तो tata power ने थर्टी टू परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है, जबकि बीएसई सेंसेक्स में सेवन परसेंट की तेजी बनी है, पावर इंडेक्स ट्वेंटी फोर परसेंट दौड़ा है। तो वन मंथ के हिसाब से भी tata power ही विनर है। ईयर टू डेट के हिसाब से tata power ने सिक्सटी परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है, जबकि बीएसई सेंसेक्स में फिफ्टीन परसेंट के आसपास की तेजी बनी है और बीएसई पावर इंडेक्स की बात करें तो यहाँ पे ट्वेंटी नाइन परसेंट की तेजी बनी है। तो देख सकते हो कि ईयर टू डेट के हिसाब से भी tata power का जो रिटर्न है उनके पेयर कंपनियों की तुलना में, सब बाजार की तुलना में काफ़ी बेहतर रहा है, यानी कुल मिला के इसका रिटर्न बेहतर है और आने वाले समय tata power एक ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है, क्योंकि इसके अंदर देखें तो कंपनी बहुत सारा खर्च करने वाली है अपने सेक्टर के लिए और ग्रीन एनर्जी में स्पेशली बहुत सारा निवेश करने वाली है, जिसके ऊपर ऑलरेडी हमने पिछले वीडियो में सारा डिस्कस किया है। अब यहाँ पे एक बार इसके पीवर लेवल को चेक ले तो यहाँ से गिरावट होती है तो थ्री हंड्रेड फिफ्टीन का फर्स्ट सपोर्ट है, ये टूटा तो स्टॉक थ्री हंड्रेड एट तक जा सकता है। अगर बड़ी गिरावट हुई तो फिर टू हंड्रेड नाइन्टी सेवन तक जाने की संभावना है। तो ये आपको खास ध्यान रखना है, अगर गिरावट का माहौल बना तो पॉजिटिव माहौल बना तो थ्री हंड्रेड थर्टी थ्री का फर्स्ट रेजिस्टेंस है जो ऑलरेडी आज ब्रेक हुआ।
343 का सेकंड रजिस्टेंस है जो जल्दी आ सकता है नया, और उसके बाद स्टॉक 351 तक जा सकता है जो तीसरा रजिस्टेंस है, यानी तेजी बनी तो साढ़े तीन सौ तक स्टॉक जा सकता है। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट के लिए अच्छा मौका है, एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी का दाव लगाए आप tata power में। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.